हेलो दोस्तों, हमारे चैनल स्टडी ROOF EDUCATION में आप सभी का स्वागत है। आज के इस video में हम भारत के प्रमुख झीलों के बारे में पढ़ेंगे, उसका वर्गीकरण देखेंगे, साथ ही देखेंगे कि वर्गीकरण के आधार पर किस राज्य के झील किस वर्ग में आते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम झीलों का वर्गीकरण देखते हैं। हमारे देश में मूल रूप से पांच प्रकार की झीलें पाई जाती है। पहली झील है हिमानी झील, दूसरी झील है वायु निर्मित झील, तीसरी झील है लैगून झील जिसे पश्च झील या फिर अनूप झील भी कहा जाता है। उसके बाद अगला झील है क्रेटर झील या फिर ज्वालामुखी झील और अंतिम होता है कृत्रिम झील। ये सभी प्रकार की झीलें भारत में पाई जाती है। तो चलिए सबसे पहले हम इन सभी के बारे में पढ़ते हैं, उसके पश्चात उसके अंतर्गत आने वाली झीलों को देखते हैं। सबसे पहला झील है हिमानी झील। हिमानी झील अर्थात हिमानी या फिर हिम के बड़े-बड़े खंडों के अपरदन से जो झील निर्मित होती है उसे हिमानी झील कहा जाता है। हमारे देश के हिमालय पर्वत श्रृंखला के आसपास हिमनद पाए जाते हैं और उन्हीं हिमनद के अपरदन से झीलों का निर्माण होता है। तो हिमालय क्षेत्र के अंतर्गत स्थित राज्य उत्तराखंड के जितने भी झील हैं जैसे राकासताल झील, नैनीताल झील, भीमताल झील, समताल झील, ये सभी हिमानी झील के अंतर्गत आते हैं। वहाँ हिम के बड़े-बड़े भूखंड हैं और वहाँ से इस झील का निर्माण हुआ है। उसके बाद अगला झील है वायु निर्मित झीलें। वायु निर्मित झील का तात्पर्य होता है कि हवा के द्वारा जब सतह की मिट्टी को उड़ाकर वहाँ पर एक गड्ढेनुमा आकृति बनाई जाती है और इस प्रकार वहाँ पानी एकत्रित होने से झील का निर्माण होता है। इसे प्लाया झील भी कहा जाता है। याद रखिएगा, वायु निर्मित झील को प्लाया झील कहा जाता है। इस झील के अंतर्गत भारत के मरुस्थलीय क्षेत्र अर्थात राजस्थान के अंतर्गत झीलें आती है जैसे सांभर झील, डीडवाना झील, पंचभद्र, राजसमंद, जयसमंद, उदय सागर, ये सभी राजस्थान में स्थित झीलें हैं और ये सभी वायु निर्मित झीलें हैं। वायु के द्वारा मिट्टी के परतों को उड़ाकर इन झीलों का निर्माण हुआ है। अगला झील का वर्गीकरण है लैगून झील। इसे पश्च झील या अनूप झील भी कहा जाता है। यह झील मूल रूप से समुद्र से जुड़ी हुई होती है, लेकिन समुद्र के सीमावर्ती भाग होते हैं वहाँ से बालू या फिर प्रवाल भित्ति के द्वारा वह समुद्र से अलग हो जाती है और इस प्रकार एक झील का निर्माण करती है। भारत की चिल्का झील जो कि समुद्री तट पर स्थित है और उड़ीसा राज्य में है, वह भी एक प्रकार का लैगून झील है और इस प्रकार यह भारत का सबसे बड़ा लैगून झील है।
यह मूल रूप से समुद्र से जुड़े होते हैं, परंतु वहाँ के बालू या फिर प्रवाल भित्ति के द्वारा वे समुद्र से अलग होकर झील का निर्माण करते हैं। अगला झील है पुलिकट झील, जो कि आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु राज्य की सीमा पर स्थित है। उसके बाद अगला झील है बेंबनाड झील, जो कि केरल राज्य में स्थित है। इसके अतिरिक्त अष्टमुण्डी झील, ये भी केरल राज्य में स्थित है। वर्गीकरण के पश्चात हम मैप के माध्यम से इन झीलों की स्थिति को देखेंगे। सबसे पहले हम वर्गीकरण को अच्छे से समझ लेते हैं। अगला झील है कोलेरू झील, जो कि आंध्र प्रदेश राज्य में स्थित है और यह भी एक प्रकार का लैगून झील है। ये सभी झीलें समुद्र तट पर स्थित हैं और समुद्र से अलग होकर झील का निर्माण की हैं। अगला वर्गीकरण है क्रेटर झील या फिर ज्वालामुखी से निर्मित झील। जैसा नाम से प्रतीत हो रहा है ज्वालामुखी झील, शांत ज्वालामुखी के जो ऊपरी क्रेटर होते हैं मुख, वहाँ पर जब जल का भराव हो जाता है तो इस प्रकार के झील का निर्माण होता है। ये शांत ज्वालामुखी का जो मुख होता है वह बहुत ही बड़े आकार का होता है और जब वहाँ पर जल का भराव हो जाता है तो इस प्रकार के झीलों का निर्माण होता है। भारत के महाराष्ट्र का लोनार झील है, वह भी क्रेटर झील या फिर ज्वालामुखी झील का उदाहरण है। इसके अतिरिक्त पुष्करी झील जो कि अजमेर राजस्थान राज्य में स्थित है, वह भी क्रेटर झील या फिर ज्वालामुखी झील का उदाहरण है। इसके बाद अगला वर्गीकरण है कृत्रिम झील या फिर मानव निर्मित झील। ऐसी झीलें जिसका निर्माण मनुष्य के द्वारा किया जाता है, कृत्रिम रूप से किया जाता है, उसे कहा जाता है कृत्रिम झील। तो भारत की गोविंद सागर जो कि हिमाचल प्रदेश राज्य में स्थित है, यह कृत्रिम झील का उदाहरण है। सतलज नदी में जो भाखड़ा नांगल बांध निर्मित है, उसी के द्वारा इस जलाशय का निर्माण होता है। अगला झील है गोविंद वल्लभ पंत, जो कि एक प्रकार का कृत्रिम झील है और यह रिहंद जलाशय के नाम से भी जाना जाता है। यह उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित है और यह हमारे देश का सबसे बड़ा कृत्रिम झील है। याद रखिएगा, यह इस झील का निर्माण रिहंद नदी में हुआ है और यह उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित है। इसके अंतर को याद रखिए, गोविंद सागर जो कि हिमाचल प्रदेश राज्य में स्थित है, जिसे सिख गुरु गुरु गोविंद सिंह के नाम पर रखा गया है, जबकि गोविंद वल्लभ पंत जो कि उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित है और यह रिहंद जलाशय के नाम से भी जानी जाती है। यह हमारे देश का सबसे बड़ा कृत्रिम जलाशय है। अगला हम झीलों की स्थिति देखते हैं मैप के माध्यम से। तो सबसे पहले हम जम्मू कश्मीर के झीलों को देखते हैं। जम्मू कश्मीर में स्थित झीलें हैं डल झील, इन सभी की स्थिति आप देख सकते हैं। दूसरे स्थान पर आता है वुलर झील, यह भी जम्मू कश्मीर राज्य में स्थित है और यह हमारे देश के मीठे पानी की सबसे बड़ी झील है। याद रखिएगा, भारत के मीठे पानी की सबसे बड़ी झील वुलर झील जो कि जम्मू कश्मीर में स्थित है। अगला झील है बेरीनाग झील, नागिन झील, शेषनाग झील, अनंतनाग झील, ये सभी जम्मू कश्मीर में स्थित है। यहाँ पर आप नाग शब्द देख सकते हैं, बेरीनाग, नागिन, शेषनाग, अनंतनाग। इस प्रकार आप याद रख सकते हैं कि ये सभी जम्मू कश्मीर राज्य में स्थित हैं।
अगला झील है राजस्थान में स्थित झीलें। इसके अंतर्गत है राजसमंद, जयसमंद, पिछौला झील, फतेह सागर, सांभर झील, डिडवाना झील, लूनकरणसर झील। ये सभी झीलें राजस्थान राज्य में स्थित हैं। इन सभी के नामों को याद रखिएगा। परीक्षा में सीधे पूछा जाता है कि जयसमंद झील किस राज्य में स्थित है, तो हमें याद रखना है कि यह राजस्थान राज्य में स्थित है। इसकी स्थिति आप जानते हैं, राजस्थान राज्य हमारे देश का पश्चिमी राज्य है और यहाँ पर ये सभी झीलें स्थित हैं। अगला झील है उत्तराखंड राज्य की झीलें। उत्तराखंड राज्य के अंतर्गत हमने पढ़ा हिमानी झीलें आती है, हिमनद के द्वारा निर्मित झीलें हैं। इसके अंतर्गत आती है नैनीताल झील, देवताल झील, सात ताल, राकस ताल, खुरपा ताल, माला ताल और नैखुचिया ताल। यहाँ पर ताल शब्द यूज हुआ है उत्तराखंड के जितने भी झील हैं उसके लिए याद रखिएगा। नैनीताल झील, देवताल झील, सात ताल, राकस ताल, खुरपा ताल, माला ताल और नैकुचिया ताल। इसकी स्थिति आप देख सकते हैं उत्तराखंड राज्य में ये सभी झीलें स्थित हैं और इसमें से अधिकांश हिमानी झीलों के उदाहरण हैं। अगली झील है कोलेरू झील जो कि आंध्र प्रदेश राज्य में स्थित है। इसके बाद हुसैन सागर झील, यह भी आंध्र प्रदेश राज्य में स्थित है। यहाँ पर ये सभी झीलें बहुत ही महत्वपूर्ण है। परीक्षा में सीधे पूछा जाता है कि हुसैन सागर झील किस राज्य में स्थित है, तो वह आंध्र प्रदेश राज्य में स्थित है। इसकी स्थिति आप देख सकते हैं, यहाँ पर है हुसैन सागर झील। उसके बाद अगला झील है चिल्का झील। हमने देखा कि भारत की सबसे बड़ी लैगून झील चिल्का झील और यह खारे पानी की झील है। यह उड़ीसा राज्य में स्थित है। यहाँ पर आप देख सकते हैं चिल्का झील जो कि समुद्र तट पर निर्मित है। अगला झील है लोनार झील जो कि एक प्रकार का ज्वालामुखी झील है। यह महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। यहाँ पर आप उसकी स्थिति देख सकते हैं। उसके बाद अगला झील है पुलिकट झील जो कि तमिलनाडु राज्य में स्थित है। यहाँ पर है तमिलनाडु राज्य जहाँ पर पुलिकट झील स्थित है। उसके बाद अगला है लोकटक झील जो कि मणिपुर राज्य में स्थित है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मणिपुर जहाँ पर लोकटक झील स्थित है। यह परीक्षा में अधिकतर पूछा जाता है कि लोकटक झील किस राज्य में स्थित है, तो वह है मणिपुर राज्य में। उसके बाद अगला है बेम्बनाड झील जो कि केरल राज्य में स्थित है। यहाँ पर आप देख सकते हैं केरल राज्य और उसके झील को याद रखिएगा बेम्बनाड झील। उसके बाद अगला झील है चोलहामू झील जो कि सिक्किम राज्य में स्थित है। यह बहुत ही महत्वपूर्ण है चोलहामू झील जो कि सिक्किम राज्य में स्थित है और इसकी सबसे प्रमुख विशेषता है कि यह हमारे देश का सबसे ऊंचाई पर स्थित झील है। याद रखिएगा चोलहामू झील जो कि सिक्किम राज्य में स्थित है, इसे भी याद रखना है। इसके अतिरिक्त यह भी याद रखना है कि सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित झील कौन सा है, तो वह है चोलहामू झील। तो इस प्रकार हमने भारत के प्रमुख झीलों के बारे में पढ़ा और उसका वर्गीकरण भी देखा। तो अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी और आगे भी ऐसे ही और वीडियो पाना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बगल का नोटिफिकेशन बेल भी ऑन कर दीजिए ताकि हमारे द्वारा डाली गई सारी वीडियो आप तक पहुंचे सबसे पहले। धन्यवाद।